हेलो दोस्तों, मैं विकास, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज का वीडियो है एलजी का 22 इंच एलईडी टीवी, जिसमें स्टैंड बाय का प्रॉब्लम था, तो इसका मैंने वीडियो पहले ही बना के डाला हुआ है। तो यह Part 2 है, तो इसमें ऑडियो सेक्शन के बारे में हम बताएंगे। तो यह प्रॉब्लम आपको किस तरह से सॉल्व करना है यह जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
Welcome to my channel Prem Electronics. Subscribe and press bell icon.
तो आप इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं twenty two L H four five four A slash P T. तो इसमें हम दो मॉडल यूज करेंगे, जो कि एक ऑडियो सर्किट के लिए यह ऑडियो किट का यूज करेंगे, जिसका मॉडल नंबर H W G double zero nine. तो इस नाम से आप मार्केट से इस पीसीबी को ले सकते हैं। और उसके बाद हम इस बक कन्वर्टर को भी दिखा देते हैं। तो इस बक कन्वर्टर का आप देख सकते हैं इनपुट और आउटपुट, और इसका मॉडल नंबर जो कि C A two five nine six D C to D C इस तरह से लिखा रहेगा। आप इसको मार्केट से ले सकते हैं। तो हम आपको इसका कैपेसिटर भी दिखा देते हैं, जो कि आप देखते हुए भी आप पहचान सकते हैं यह मॉडल कौन सा है, बक कन्वर्टर है या बुश कन्वर्टर है। तो इसके इनपुट पे देख सकते हैं hundred U F fifty volt का, और आउटपुट पे two hundred twenty thirty five volt का कैपेसिटर लगा हुआ है। तो यहाँ पे इसका इस ऑडियो किट पे यहाँ से हमको इनपुट देना है, और ऑडियो के लिए यहाँ से आउटपुट स्पीकर के लिए, और इनपुट के लिए यहाँ से लेफ़्ट राइट और ग्राउंड का प्रिंट दिया हुआ है, और राइट साइड का स्पीकर इस साइड से है। और यह जो दो प्रिंट दिया है जो कि यहाँ से इसको म्यूट भी करा सकते हैं। और एक बात बता दूं, इसमें टेक्नीशियन काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें प्लस कौन सा है और माइनस पॉइंट कौन सा है। तो इसके लिए आपको मल्टीमीटर से इसको एक बार कंटिन्यूटी पे रख के इसको चेक करना है, जो कि इस मिडल वाले पॉइंट पे आप चेक करेंगे तो यहाँ पे अगर जो भी पिन शॉर्टिंग दिखेगा या यहाँ पे रीडिंग देगा तो उसको आप ग्राउंड मान लेंगे। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड का ग्राउंड था। तो उसके बाद हम यहाँ पे इनपुट देंगे इस मॉडल को, बक कन्वर्टर को। तो और इसके प्रीसेट को हम घुमाकर इसका वोल्टेज हम जितना भी चाहेगा तो वहाँ पे हम सेट कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यह डिक्रीज होता है और ट्वेल्व वोल्ट पे हम सेट कर देते हैं। तो इसके सेट करने के बाद हम इसका ऑडियो सर्किट का कनेक्शन करेंगे। आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और Part 1 का भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप Part 1 भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसका स्पीकर का वायर और ट्वेल्व वोल्ट का वायर हमने कनेक्शन कर दिया है। और इसका जो ऑडियो इनपुट है, जो कि इस आईसी को आप गूगल पे सर्च करेंगे तो यहाँ से इसका पिन आउट मिल जाएगा। अगर आपको पिन आउट नहीं मिलता है तो यहाँ से आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन इसका एक माइनस पॉइंट है जो कि आप टीवी से इसका वॉल्यूम अप और डाउन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह डायरेक्ट कनेक्शन इसका इस सॉकेट से किया हुआ है। और आपको एक और हिंट दे देता हूँ, जो कि इसका ऑडियो आईसी जो ख़राब था उसको निकालने के बाद उसके प्रिंट पे एक कैपेसिटर जो कि 50 वोल्ट का होना चाहिए, 3.3 यूएफ का, उसको आप टच कराएंगे तो जहाँ भी आपको ऑडियो मिले वहाँ पे आप इसके इनपुट को ज्वाइन कर देना है। तो इसका मैंने इनपुट को भी ज्वाइन कर दिया है और एक बार हम यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं 12.24 वोल्ट यहाँ पे बन रहा है और बैकलाइट भी ऑन हो गया है। और यहाँ पे हम एक बार कनेक्शन भी इसका दिखा देते हैं, जो कि इसका स्पीकर का और प्लस माइनस यहाँ से दे दिया और इनपुट को डायरेक्ट हमने सॉकेट से लगा दिया है। इससे बस आपको यह प्रॉब्लम होगी कि इसका टीवी से ही वॉल्यूम अप डाउन नहीं कर सकते हैं और बाकी का इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ऐसे ही ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर एकदम ओके बन रहा है और ऑडियो भी अच्छे से बन रहा है। हम आपको ऑडियो नहीं सुना सकते क्योंकि इस पर कॉपीराइट भी आ सकता है। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you दोस्तों।